आज का हमारा टूर है राज़ानी देहरादून के फेमस गुर्धा टेमबल की ओर So, Hello Friends, बहुत-बहुत स्वागत है आपका हमारी चैनल उत्राखन के लोग में गुद्धा मंदिर देहरादून में सित है यह दिल्ली सहरनपूर रोर पर क्लेमेंट टाउन में सित है और IFBT देहरादून से बस चार किलोमेटर की दूरी पर है यह शाम को घुनने के लिए बहुत अच्छी जगा है तिपती बॉर्धु मंदिर देहरादून के प्रसिद्ध स्थलो में से एक है यह अपने सुन्दर वास्तु कला शांति पूर्ण परिवेश के लिए जाना जाता है इसे माइन रोलिंग मॉनस्ट्री के नाम से भी जानते है भारत में तिपती संस्कृती को बढ़ावा देने के लिए बने बॉर्धु मंदिर को जापानी स्थापत की शैली में बनाया गया है मंदिर का मुक्षे स्थोग 220 पीट हुचा है इस पांच मंगिला बॉत मंदिर में सबसे निचले तल में भगवान पद्म संभव की एक शानदार मूर्धी है दूपरे तल में भगवान बुध्य की एक मुक्ष मूर्धी और छोटे स्थाइस की कई सारी मूर्धिया है मंदिर के अंदर फोटोग्राफिय अलाउट नहीं है मंदिर के अंदर की दिवार पर बहुत सी शानदार पेंटिंग्स हैं जो जातक कथाओं को चेटर करती है ये पेंटिंग्स भगवान पुध्य के पूरो जन्मों को दर्शाती है मंदिर का निर्माण 1965 में भारत की तिपती समुधाय द्वारा एक तिपती मठ की नकल के रुप में किया गया था क्योंकि तिपत में 17th सेंचुरी में मंगोलों द्वारा ओरिजिनल मठ को नुकसान पहुँचाए गया था तीन मंजिलों पर अलंकरत सजावर देखने के पाद मंदिर की चौथी मंजिल पर खले में एक मंज है जो पूरी तेहरादून घटी का 360 डिगरी का व्यूप दिखाता है और वो बहुत ही आकरशित करने वालत दिश्य होता है कहते हैं कि मंदिर को लगभग पच्चास से जादा कलाकारा द्वारा चित्रिट गया था जिन्होंने गूल्टन पेंट के इस तरह के धाचे के निर्माण के लिए तीन साल से जादा के समय लिया था बुद्धा मंदिर के चारों तरफ हरा भरा गार्डन पेड़ पौधे और शौपिंग कॉम्पलेक्स है बुद्धा मंदिर में तिबबतिन संस्क्रित से जूड़ी कई चीजों का पानल दे सकती है जैसे किताबें, उनका पहनावा, खाना, वास्तु कला और हस्त कला से निर्मित चीजों का मंदिर परिस्तर में एक सुन्दर उद्ध्यान और एक किताबों की दुकान भी शामिल है जो तिबबति पुस्तकों का भंडार है जो भुथ, जो हम ए कोम पहने के लहाँ पानल ल nella कि का लंता है जो हम जो हाँ, ंजो हम एक लिथान खाला है जो हम थे जो lifting का पत्मा we ficar आए हों किताबें हम पर भंडल ग्यान घुरिके जो हम एक में खुच दो को एक खत्तबश्याया जोा है आप सकती है अज बड़ाई तो बुद्ध मंदिर के परिसर को तिपती धर्म के चार विद्यालों में से एक के रूप में बनाया गया था बुद्ध मंदिर में हर साल साड़े चार सो से जादा लामा शिख्या प्राप्त करने के लिए आते हैं जिनकी देखरेख गुद्धा मंदिर के प्राधिकारी करते हैं उन्हें मंदिर में मुप्त में रहना, खाना, कपड़े, दवाईया और अन्य सुविधाई दी जाती हैं खाने पीने के लिए भी बहुत सी डिफरेंट चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल हैं यहाँ आप तिबदी लोगों का ट्रेडिशनल फूद ट्राइ कर सकते हैं यहाँ आके लोकल चटनी को चक्ना न भूले अगर आपको पैंटिंग, बुक रीडिंग, आर्किटेक्चर, स्वैवलिंग, मूर्दी करा, डिफरेंट फूट ट्राइ करना और नई कल्चेर को जानना पसंद जाए तो आप यहाँ जरू जाएं मंदर का एक अन्य आकर्शन भगवान बुद्ध की 130 फिट मूची प्रतिमा है, जो दलाई लामा को समर्बित है इस प्रतिमा की स्थापना चौद में दलाई लामा जी के हातों से खूले है यह मूर्थी भारत में स्थित भगवान बुद्ध की सबसे बड़ी मूर्थियों में से एक है वीडियो को आखिर तक देखने के लिए थैंक्स दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करते हो और ऐसी मज़ेदार वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे तब तक के लिए बाई